हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome to another video. भाई साहब, जब से मैंने यूट्यूब वीडियोस या व्लॉगिंग स्टार्ट की है तब से लेके अब तक जो मुझसे सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जाता है वो ये है कि हम भी व्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, तो कृपया करके मेहरबानी करके हमें कोई budget friendly vlogging camera suggest करें। अब मसला ये है कि मार्केट में बहुत सारे कैमराज मौजूद हैं, सबकी डिफरेंट डिफरेंट स्पेसिफिकेशंस हैं, लेकिन कई बार तो ऐसे होता है कि कुछ लोगों का बजट नहीं बनता, कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट से वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाता है। तो मेरा सबसे पहला सजेशन ये होता है कि अगर आपको सिर्फ व्लॉगिंग ही करनी है तो आप अपने मोबाइल से स्टार्ट करें। जैसे जैसे आप ग्रो करेंगे वैसे वैसे आप इन्वेस्ट करके अच्छे कैमरे की तरफ आ जाना। अब चूंकि मेरी यूट्यूब कैरियर की शुरुआत भी मोबाइल से हुई है और बहुत सारे व्लॉगर्स की शुरुआत भी मोबाइल कैमरा से ही हुई है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को कीड़ा होता है, वो चाहते हैं कि वो किसी अच्छे कैमरे में इन्वेस्ट करें, फिर वो कैमरा लेके यूट्यूब स्टार्ट करें, व्लॉगिंग स्टार्ट करें। जब वो वीडियोज़ बना के पोस्ट करते हैं फिर व्यूज़ नहीं आते, और जब व्यूज़ नहीं आते तो वो डिसअपॉइंट होकर छोड़ देते हैं। तो इस सारे सिनेरियो को मद्देनजर रखते हुए sony ने कर दिया है आप लोगों के मसले का हल। sony ने मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाया है अपना sony zv1, जो कि बहुत ही ज्यादा budget friendly, compact body, light weight body और साथ ही साथ बहुत ही ज्यादा यूजर फ्रेंडली है। यानी कि अगर आप बिगिनर हो, एमेच्योर हो, तो बहुत ही जल्दी इसके इंटरफेस से और इसकी सारी सेटिंग से आप यूजर फ्रेंडली हो जाओगे। अब आप लोग इसके साइज पे मत जाना, ये छोटे पैकेट में बड़ा धमाका है। वो कहते हैं ना साइज डजेंट मैटर, तो ये बात इसी कैमरे को देख के बनाई गई है। अब इसका साइज जो है ना, मैं आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ अपने आईफोन सेवन प्लस से। ये कैमरा, ये फ़ोन, ये इतना डिफरेंस है इसका, ठीक है, आप लोग क्लियरली देख सकते हैं। इस छोटू से कैमरे की पाकिस्तान में प्राइस इस वक्त चल रही है एक लाख पंद्रह हज़ार से लेके एक लाख पच्चीस हज़ार के करीब। डिपेंड करता है कि आप किस शहर से और किस स्टोर से परचेज करते हैं। इस प्राइस टैग में एक्स्ट्रा चार्जर और एक्स्ट्रा बैटरी शामिल नहीं है, और हो सकता है कि इसमें शूटिंग ग्रिप भी शामिल ना हो। अब चूंकि ये कैमरा बहुत ही छोटा है तो आपको ज़रूरत पड़ेगी एक्स्ट्रा बैटरीज की, क्योंकि इसकी बैटरी टाइमिंग बहुत ही कम है। तो कम से कम एक एक्स्ट्रा या कम से कम दो एक्स्ट्रा बैटरीज आपके पास लाजमी होनी चाहिए। अब बॉक्स के अंदर जो है वो कोई भी चार्जर नहीं आता, आपको डायरेक्ट कैमरा ही चार्ज करना पड़ता है, ना इसके साथ कोई अडाप्टर आता है। सिर्फ आपको एक यूएसबी केबल मिलती है जो आप किसी भी अडाप्टर में या किसी भी पावर बैंक में लगा के इसको चार्ज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो एक्सटर्नल चार्जर ले सकते हैं, जैसे बैटरी आपने एक्स्ट्रा लेनी है वैसे ही आप चार्जर भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान में इसका एक्सटर्नल चार्जर मौजूद नहीं है, तो आप अली एक्सप्रेस से या अमेज़ोन से या किसी और सोर्स से इसका चार्जर मंगवा सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, इसका लेंस रिमूवेबल नहीं है, मतलब इसका फिक्स्ड लेंस है, आप इसका लेंस चेंज नहीं कर सकते। और थ्री इंचज़ की रोटेटिंग एलसीडी डिस्प्ले, यानी कि अगर आप लोग व्लॉगिंग करना चाहें तो बहुत इजीली इसमें आप अपने आप को देख सकते हो। इस कैमरे में मौजूद है built in stabilization, soft screen. अगर आप लोगों को थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है कि आपकी स्क्रीन जो है थोड़ी सी चिकनी चिकनी आनी चाहिए, तो आप इसके built in soft screen option को ऑन करके एंजॉय कर सकते हैं। अगर ऑफ करना चाहें तो ऑफ भी कर सकते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये सॉफ्ट स्क्रीन ऑन करके है, और ये जो वीडियो है ये सॉफ्ट स्क्रीन ऑफ करके है, soft screen off, soft screen on. इसी तरह स्टेबलाइजेशन भी है। स्टेबलाइजेशन आप ऑन करेंगे तो ज़रा थोड़ी सी स्टेबल वीडियोस बनेगी। Let's suppose आप वॉकिंग शॉट्स ले रहे हैं तो आपकी थोड़ी सी वीडियो स्टेबल बनेगी, अगर आप उसको ऑफ करते हैं तो वो थोड़ी सी शेकी वीडियो बनेगी। अगर हम कैमरे की बात करें तो इसको थोड़ा सा ग्रिप करना मुश्किल है। इसके लिए आपको चाहिए होता है एक एक्सटर्नल स्टैंड या फिर एक एक्सटर्नल शूटिंग ग्रिप। ये जो है ग्रिप आपको थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे दे के मिलती है। इसमें एक ब्लूटूथ वाली भी आती है, एक ही वायर वाली आती है। वायर वाली जो है वो आप डायरेक्ट कनेक्ट करके इसको चला सकते हैं। इसमें बेसिकली आप वीडियो को स्टार्ट और स्टॉप कर सकते हैं, साथ साथ पिक्चर कैप्चर कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसका जो है फोकल लेंथ को जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। और ये कहीं पे अगर आप रखना चाहें तो रखने में भी काम आते हैं। अगर आप लोग let's suppose किसी ऐसी जगह पे खड़े हैं या किसी ऐसी जगह पे बैठे हैं जहाँ पे आप कैमरा रख के बात करना चाहते हैं तो आप इजीली कैमरा रख सकते हैं इसके ऊपर लगा के और अपनी शूटिंग कंप्लीट कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इसके ऊपर लगा के आप लोग व्लॉगिंग कर सकते हैं। अब चूँकि इसको थोड़ा सा ग्रिप करना मुश्किल है, इसकी प्रॉपर एक ग्रिप नहीं बनी हुई, तो उसके लिए इस तरह की शूटिंग ग्रिप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके जी, इस टाइम मैंने sony के ऊपर जो है वो विंड स्क्रीन भी लगाई है, यानी कि डेड कैट भी लगाई हुई है और ग्रिप भी लगा ली है साथ। तो यहीं से हम इसको ऑपरेट करेंगे इसकी सारी वीडियो वगैरह को। तो यहीं से जो है आप ऑपरेट कर सकते हैं ग्रिप के ज़रिए। ये वायर मैंने कनेक्ट किए तो डायरेक्टली चल पड़ा है, कुछ जो ग्रिप्स आती हैं वो ब्लूटूथ वाली आती हैं। तो अब ये रिकॉर्डिंग हो रही है, इसी से हम जो है वो जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा प्रेस करके रखना पड़ता है, वो देख सकते हैं आप कि जूम इन कर रहा है। इसको फिर अब हम जूम आउट कर लेते हैं, ठीक है। यहीं से हम इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग बंद करते हैं और यहाँ से फिर हम पिक्चर बनाते हैं। ये पिक्चर्स हो रही हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं कुछ टेस्ट शॉट बनाता हूँ। मैंने इसकी सारी सेटिंग्स जो है वो ऑटो पे की हुई हैं। अभी हम ज़रा इसके कुछ टेस्ट शॉट्स लेते हैं। ये जो आप वीडियो और आवाज़ सुन रहे हैं ये आ रही है sony zv1 में और इसके बिल्ट इन माइक से। Sony ZV-1, Sony a6500, Sony a6500, Sony ZV-1। इसके ऊपर अभी डेड कैट नहीं लगी हुई, तो डेड कैट के बगैर ये सारी आप क्वालिटी देख रहे हैं। प्रोडक्ट का बता रहा था कि जैसे इस कैमरे के आगे प्रोडक्ट करते हैं तो ये फ़ौरन उसको कैप्चर करता है, वो था ये। ये देख रहे हैं आप कि कितनी क्विक उसका फोकस जो है वो पकड़ता है। अगर हम थोड़ी सी किसी बड़ी चीज़ को देखते हैं तो ये जी, इस टाइम मैं उमर भाई के घर मौजूद हूँ। ये कुछ चीज़ें रहती थी यहाँ पे मेरी, तो ये शॉट हमने कंप्लीट कर लिया। विंड स्क्रीन ऊपर लगी हुई, तो ये बड़ा ही ईजी है। इस तरह इस तरह से जो है वो उमर भाई शॉट बना रहे हैं बी रोल के लिए। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा है। अभी उस कैमरे में दिखाते हैं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बड़ा ही अच्छा फोकस पॉइंट जो है वो देखने को मिलता है।
ये आप देख सकते हैं कि कितना क्विक उसको जो है वो कैप्चर कर रहा है। ये थी जी आज की एक छोटी सी क्विक सी video about budget friendly vlogging camera. Thank you so much to Umar भाई, उमर सलीम भाई। आ, ये बेसिकली कैमरा उनका है, मैंने बड़े दिनों से गाड़ा हुआ था ये वीडियो बनाने के लिए, तो अब चूंकि ये वीडियो बन चुकी है तो अब ये मैं उनको वापस कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी और ऑब्वियसली आपको ये बजट फ्रेंडली टाइनी सा कैमरा भी पसंद आया होगा। इसी के साथ मुझे तो इजाज़त, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। ना तो ये वीडियो पहली है ना ये वीडियो आखिरी है, आते रहेंगे और छाते रहेंगे। बाय।